यहां अब वक्त हो गया एक और खास सेगमेंट की ओर जाने का और यह है पावर प्ले सेगमेंट। राजेश जी, सबसे पहले मैं आपके पास आना चाहूंगा, बताइए आखिरी घंटे के लिए आप की रणनीति आज के लिए क्या होगी?
डेफिनेटली बाय ऑन डिप पे ही बायस रहेगा। अभी फिलहाल तो मार्केट हाई की तरफ जा रहा है, तो हम एक्सपेक्ट करें कि uh, कल भी यही हुआ था कि uh, पूरा दिन uh, दिन मार्केट साइड में साइडवेज रहा, नीचे आया एंड हाई लेवल्स पे क्लोज दिया। तो यही एक्सपेक्टेड है कि end of the last hour में निफ्टी कहीं ना कहीं बाईस चार सौ पचास रिटेस्ट कर सकता है।
ठीक है, तो आ, ये है सलाह। राजेश जी, बस स्टॉक वापस से रिपीट, निफ्टी में आपने आ, तेजी की सलाह दी है?
हाँ, यस।
ओके, ठीक है, ठीक है। लेवल्स एक बार फिर से रिपीट करिए, हमारे प्रोड्यूसर्स उसको नोट डाउन कर लेंगे, उसके बाद लेवल्स चला देंगे आपके लिए निफ्टी के लिए। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और रवि आपसे भी जानना चाहेंगे इस वक्त खरीदारी के मौके आप कहाँ देख रहे हैं?
बाईस तीन सौ अस्सी के आस
स्टॉक पे ले लेता हूं फ्यूचर में L&T Finance करंट लेवल पर फ्रेश ब्रेकआउट यहां पर निकला है, अपसाइड टारगेट यहां से अगर देख रहे हैं तो मुझे लगता है 172 के देखने को मिलेंगे। L&T Finance बढ़िया, यहाँ पे देखिए अभी अपवर्ड मोमेंटम में बढ़ा है, मुझे लगता है कि इसको एक बार को बाय करिए 172 के टारगेट के लिए। तो पावर प्ले में पहला स्टॉक ये, दूसरा स्टॉक हमने पावर की चर्चा करी REC, यहां पर जरूर लीजिए क्योंकि अपवर्ड मोमेंटम यहां पर अग्रेसिव है। तो REC लिमिटेड ये अगर अपसाइड पे देखते हैं तो मुझे लगता है कि 450 का आंकड़ा छूता हुआ नजर आएगा, तो यहां पर इसको भी ले सकते हैं। और चूंकि ऑप्शन की चर्चा करते हैं और बीटीएसटी के टाइम पे ऑप्शन का एक मौका मिल रहा है, 22,250 की कॉल इस समय मौका दे रही है आपको, 200 रुपए चल रही है, 235 रुपए क्लोजिंग सेशन तक में ही आपको दे जाएगी। तो ये तीनों ट्रेड आप ले करके बढ़िया मुनाफा यहां पर ले सकते हैं।
ठीक है, तो ये है सलाह रवि जी की तरफ से। रवि एक बार स्टॉक वापस से रिपीट करेंगे?
आ, पहला था मेरा L&T Finance और दूसरा स्टॉक है REC लिमिटेड। ये दो stocks हैं जिन्हें कि आप बाय करके चल सकते हैं।
REC लिमिटेड, ठीक है, REC लिमिटेड और L&T Finance, ये दो stocks हैं रवि की तरफ से। L&T Finance में हम थोड़ी देर पहले अच्छी बाइंग भी देख रहे हैं और REC पर भी आप नजर रख सकते हैं। राजेश जी, आ, आप कंप्लीट नहीं कर पाए थे, लेवल्स एक बार वापस से निफ्टी का बताएंगे, हम नोट डाउन नहीं कर पाए, आप क्या बोल रहे थे?
के आसपास एक सपोर्ट है एंड हम हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि एंड ऑफ द सेशन तक निफ्टी जो है बाईस चार सौ पचास रिटेस्ट कर सकता है।
ठीक है, तो ये है सलाह निफ्टी पर आपके लिए। चलिए कुछ और भी stocks पर चर्चा कर लेते हैं। भारती एयरटेल, राजेश जी क्या व्यू बन रहा है आपका इस पर? लगातार एक तेजी बनी हुई है, आ, पिछले आ, पाँच दिनों में ही करीब दस परसेंट ये स्टॉक चल चुका है। नेक्स्ट टारगेट्स क्या देख रहे हैं आप भारती एयरटेल पर?
अ, अभी जो प्रोजेक्टेड टारगेट्स जो बन के आ रहा है भारती एयरटेल में, तो वो अराउंड थर्टीन एटीन टू फोर्टीन हंड्रेड के आसपास है। बहुत ही शानदार अप ट्रेंड में है, तो जिनके पास भी बाई है वो बने रही है। इनकी डिप भी आता है तेरह सौ बीस, तेरह सौ के आसपास, तो वो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी रहेगी।
ठीक है, तो कोई डिप आता है तो एक बार फिर भारती एयरटेल में आपको बाइंग अपॉर्चुनिटी बन सकती है। चलिए कुछ और stocks पर चर्चा कर लेते हैं। अमरा राजा बैटरीज आज हम देख रहे हैं कि एक बार फिर जबरदस्त तेजी, चौदह परसेंट से ऊपर ये स्टॉक का इस वक्त कारोबार करता हुआ। और इसके साथ ही एक और स्टॉक को जोड़ देता हूं, ऑलकार्गो लॉजिस्टिक्स। अच्छा ट्रेंड पिछले दिनों नजर आया था और आज भी हम देख रहे हैं कि सवा तीन परसेंट की तेजी यहां पर नजर आ रही है। तो अल्कार्गो लॉजिस्टिक्स और सबसे पहले अमरा राजा बैटरीज पर रवि जरा सलाह दीजिए। लगभग चौदह परसेंट के करीब पहुंच चुका है स्टॉक।
बिल्कुल, दोनों ही स्टॉक यहाँ पर अग्रेशन पे हैं, लेकिन अमर राजा जो है वो थोड़ा सा बारह सौ बीस के आसपास आके थोड़ा सा थकता हुआ सा नजर आएगा और इन लेवल्स पे आते ही एक बार को थोड़ा मुनाफा वसूली हावी हो सकती है। तो एक बार को अपसाइड टारगेट में जो आप देख रहे हैं वो बारह सौ बीस का है। दूसरा, आपने यहाँ पर ऑल कार्गो की बात की, देखिए अभी इस समय चौहत्तर के आसपास चल रहा है और मुझे ऐसा लगता है कि अठहत्तर तक का दमखम रखता है, तो फिर स्टॉक को अभी कंटिन्यू रखें और अठहत्तर का टारगेट एक बार को अचीव होता है तो उन लेवल्स पर थोड़ी मुनाफा वसूली जरूर करें।
राजेश जी जरा बैंकिंग stocks पर नजरिया दीजिए। बैंक ऑफ इंडिया आज हम देख रहे हैं कि ढाई परसेंट से ऊपर है, Yes Bank में भी ढाई परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी नज़र आ रही है, एसबीआई भी इस वक्त अच्छे ट्रेंड में है। बताइए क्या राय होगी इन तीनों stocks पे?
देखिए, जब बैंकिंग की बात,
अ, काफी
जी राजेश जी, सवाल आपसे था।
अ, जी हाँ, बैंकिंग stocks में काफी अच्छा मोमेंटम है। जो आपने stocks बताए, बैंक ऑफ इंडिया लास्ट तीन सेशन से काफी अ, अच्छा बाउंस हुआ है लोअर लेवल से, एंड एक्सपेक्ट करें कि बैंक ऑफ इंडिया जो है यहाँ से वापस वन फिफ्टी, वन फिफ्टी टू के लेवल जो है एक्सपेक्ट कर सकते हैं। Yes Bank आप देखिए अ, एक लगाड़ रहा है, आज गैप अप हुआ है बट वापस हायर लेवल्स पे प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला है। तो Yes Bank के लिए छब्बीस के लेवल्स बहुत क्रूशल है। छब्बीस के ऊपर अगर क्लोज देता है तो फर्दर ट्रैक्शन देखने को मिल सकता है, नहीं तो फिर साइडवेज ही अ, रहेगा। दूसरा जो एक बैंक जो हमें अ, अच्छा लग रहा है वो है RBL बैंक। एक रेंज में ट्रेड कर रहा था एंड आज फाइनली ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। तो RBL बैंक में एक ध्यान रख सकते हैं, जो यहाँ से टू सेवेंटी, सेवेंटी फाइव के अपसाइड में आपको देखने को मिल सकते हैं।
ट्रांसफॉर्मर्स और रेक्टिफायर्स के शेयरों में लगातार तेजी का रुख कायम है। एक महीने में शेयर के भाव डबल हो चुके हैं। तेजी के ट्रिगर्स के लिए हम चलते हैं मेरी सहयोगी पूजा त्रिपाठी के साथ, जो लगातार हमारे साथ बनी है। पूजा, बताएं आखिर इस तेजी की वजह क्या है?
बिल्कुल, ट्रांसफार्मर और रेक्टिफायर्स के स्टॉक को अगर देखेंगे तो पिछले 20 ट्रेडिंग सेशन से ये स्टॉक लगातार चल रहा है और पिछले एक महीने में ही स्टॉक दो गुना हो चुका है। अब इसके पीछे काफ़ी सारे फैक्टर्स हैं। पहले तो कुछ इंडस्ट्री स्पेसिफिक डिमांड सिनेरियो काफ़ी अच्छी नज़र आ रही है, मैनेजमेंट कमेंट्री पॉजिटिव निकल कर आई है और इस पर जो ब्रोकरेज रिपोर्ट्स आ रही है वो भी काफ़ी पॉजिटिव है। अगर कुछ पॉजिटिव फैक्टर्स की हम बात करें यहाँ पर तो डोमेस्टिक टीएनडी के जो इन्वेस्टमेंट साइकिल है अब जो शुरू हुआ है वो काफ़ी पॉजिटिव नज़र आ रहा है। ऑर्डर बुक ऑलरेडी इनकी बहत्तर परसेंट ऊपर है और इनको करीब सत्रह हज़ार करोड़ से ज़्यादा के नए इंक्वायरीज भी मिल रहे हैं। एक्सपोर्ट टीएनडी पर भी इनका फोकस है, वहाँ पर भी डिमांड सिनेरियो काफ़ी अच्छा नज़र आ रहा है। दिसंबर 2024 तक कंपनी रिन्यूएबल सेगमेंट में भी एंट्री करेगी और जल्द ही वहाँ पर कुछ क्षमता विस्तार करते हुए दिखाई देगी और अगले दो साल में इनका बैकवर्ड इंटीग्रेटेड जो प्रक्रिया है वो भी पूरी हो चुकी होगी। तो आने वाले समय में हम देखेंगे कि कंपनी के मार्जिन्स को भी सहारा मिलेगा और आय में भी अच्छी ग्रोथ आएगी और ये मैनेजमेंट कमेंट्री में भी हाईलाइट किया है। मैनेजमेंट का कहना है कि एफ वाई ट्वेंटी फाइव तक वो दो हज़ार करोड़ के रेवेन्यू टारगेट कर रहे हैं, मार्जिन काफ़ी अच्छे देखने को मिल सकते हैं और एफ वाई ट्वेंटी सिक्स तक एक्सपोर्ट के जरिए जो आय है उसमें वो पच्चीस परसेंट की ग्रोथ एक्सपेक्ट कर रहे हैं। कंपनी के अभी तक के फाइनेंशियल्स भी काफ़ी अच्छे रहे। अगर पिछले चार साल का औसत ग्रोथ हम देखेंगे तो में सत्रह परसेंट की ग्रोथ, कामकाजी मुनाफा उन्नीस परसेंट और मुनाफे में एक सौ नब्बे परसेंट से ज़्यादा की औसत ग्रोथ कंपनी ने दर्ज की है। इस पर नुवामा की भी रिपोर्ट आई है जो कि काफ़ी पॉजिटिव है कंपनी पर। उनका कहना है कि भारत में अगर बात करें तो चुनिंदा एचवी ट्रांसफार्मर में से एक ये सप्लायर है और इसके अलावा एफ वाई ट्वेंटी फाइव तक इनकी जो ऑर्डर बुक है वो पैंतीस हज़ार करोड़ से ऊपर की हो सकती है। इस वजह से वो आगे जो Target Price देख रहे हैं वो यहाँ से करीब पाँच सौ पचहत्तर के Target Price उन्होंने यहाँ पर बढ़ाए हैं। तो इस तरह की कुछ पॉजिटिव रिपोर्ट्स भी बीते कुछ हफ्तों में देख रहा है। हालांकि नुवामा की जब रिपोर्ट आई थी उसके बाद ये स्टॉक और भी ज़्यादा चल चुका है और आज भी अपर सर्किट पर कारोबार कर रहा है। तो ये है तमाम फैक्टर्स ट्रांसफार्मर्स एंड रेक्टिफायर्स में तेज़ी की वजह जो अभी हमने आपको बताया। आ, इस स्टॉक पर क्या नज़रिया बन रहा है Experts का और फंडामेंटल राय जानने के लिए हम रवि के पास, आपका क्या नज़रिया बन रहा है इस स्टॉक को लेकर?
जी, आपने स्टॉक बहुत अच्छा उठाया, मिठाई तो आपने दिखाई लेकिन खाने को किसी मिलेगी क्योंकि उस पर वॉल्यूम नहीं है इस समय और बाइंग फ्रीज लगा हुआ है। तो लेकिन ये मैं कहूंगा कि इस स्टॉक पे आप नजर रखिए और अगर इसके वॉल्यूम यहाँ पर खुलते हैं या फिर बाइंग फ्रीज अगर हटता है तो इस पे नजर बिल्कुल गड़ा कर रखिए, क्योंकि ये स्टॉक 880 रुपए तक का जाने का दमखम रखता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि अभी का मोमेंटम यहाँ पर काफी अग्रेसिव है और थोड़ी सी लिक्विडिटी की चूंकि बाइंग फ्रीज है, एक लिमिटेशन दिख रही है, लेकिन अगर बाइंग फ्रीज हटता है तो भी आप इस स्टॉक को कंसीडर कर सकते हैं। और जिन लोगों ने ले रखा है उनको तो पूरी मलाई मिलने वाली है। तो फिर मुझे लगता है 880 के आसपास के लेवल्स आते हैं तो वापस से पूजा जी और प्रशांत जी को तंग करिए, पूछिए कि आगे आने वाले समय पे अब क्या होने वाला है।
राइट, तो समय नहीं है अभी फ्रेश एंट्री करने का, क्योंकि हम देख रहे थे अभी हम जब रिपोर्ट्स की भी बात कर रहे थे, उन्होंने जो Target Price दिया था उसके भी ऊपर ये स्टॉक निकल चुका है और ना एंट्री लेने के मौके दिखाई दे रहे हैं ना एग्जिट का मौका ये स्टॉक दे रहा, दे रहा है। तो जिनके पास है वो तेज़ी को एंजॉय कर कीजिए, लेकिन जिनके पास नहीं है फिलहाल फ्रेश एंट्री की सलाह आपको नहीं दी जा रही है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, कुछ और stocks पर भी चर्चा कर लेते हैं। और हम देख रहे हैं voda idea में लगातार तेजी बन रही है। आज भी ये स्टॉक 14% ऊपर कारोबार कर रहा है, ग्यारह परसेंट ऊपर कारोबार कर रहा है। एफपीओ में आ, को काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला, उससे जुड़े stocks अभी हम हाईलाइट भी कर रहे थे। लेकिन voda idea में आ, क्या करें? आ, रवि, क्या सलाह होगी आपकी? voda idea पर चौदह रुपये के ऊपर आज पहुंच चुका है, आ, अभी इन स्तरों पर मुनाफा थोड़ा बुक करके जाना चाहिए?
बिल्कुल पूजा जी, आपने सही कहा, मुनाफा अगर नहीं बुक किया तो ये जो रैली है वो वापस से आपको 12 रुपए के पास आती हुई नजर आएगी। तो मौका मत छोड़िए, आपको बहुत दिनों के बाद मौका मिल रहा है, एक बार प्रॉफिट बुक जरूर कर लीजिए, क्योंकि इसका इंपैक्ट आगे लॉन्ग टर्म पे जो है वो थोड़ा सा कंसोलिडेटेड, थोड़ा सा डाउनफॉल देखने को मिलेगा। तो बिल्कुल यहाँ पर प्रॉफिट बुक करने की सलाह है और राइट चॉइस है कि आप यहाँ पर प्रॉफिट बुक कर ले। पंद्रह ऊपर के पंद्रह रुपए के ऊपर सस्टेन कर पाना थोड़ा मुश्किल।
ठीक है, तो ये राय voda idea पे मुनाफा बुक करने की यहां पर सलाह रवि जी की तरफ से आती हुई।